आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप अपने फोन के कीवोर्ड में या फिर जीवोर्ड में वोईस टाइपिंग कर रहे हैं तो ये प्रॉब्लम आ रही है देख सकते हैं हम यहाँ पे ये माइक वाले आइकन पे किलिक कर रहे हैं तो यहाँ पर ये आ रहा ह No Permission to Enable Voice Typing तो इसे कैसे ठीक करें आईए जान लेते हैं तो इसके लिए यहां से बाहर आकर आप अपने फोन की Settings ओपन करिए और फोन की Settings ओपन करने के बाद नीचे स्क्रोल करिए नीचे आकर यहां पर Apps आएगा देख सकते हैं तो Apps पे क्लिक करिए उसके बाद उपर Manage Apps आएगा इस पे क्लिक करिए और यह Manage Apps आपके फोन में App Manager या फिर App Management नाम से हो सकता है तो इसे उपन करने के बाद यहां पर उपर Right Side Corner में तीन डॉट आएगा तो इन तीन डॉट पे क्लिक करिए तीन डॉट पे क्लिक करने के बाद आएगा Show All Apps Show All Apps पे क्लिक करिए क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रोल करिए नीचे आकर यहां पर आएगा Gboard अगर आपको नहीं मिलेगा तो यह जो उपर सर्च बार आएगा इस पे क्लिक करिए किलिक करने के बाद टाइप करिए जी बोर्ड जी बी ओ ए आर डी उसके बाद देख सकते हैं जी बोर्ड आ रहा है तो जी बोर्ड पर आप किलिक करिए उसके बाद आएगा नीचे एप परमीशन या फिर आपके फोन में परमीशन के नाम से आएगा तो इस पे किलिक करिए किलिक करने के बाद आएगा Allowed इसके नीचे आएगा Not Allowed Not Allowed में आएगा माइक्रोफोन माइक्रोफोन पे किलिक करिए किलिक करने के बाद आएगा Allow only while using the app इसे सलेक्ट करिए और इस पे किलिक करने के बाद Back आएए और माइक्रोफोन की परमीशन चालू करने के बाद आप यहां पे अब चेक करिए वोईश टाइपिंग करने में आपको ये प्राबलम शो नहीं होगी तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें